नमस्कार दोस्तों, मैं योगेंद्र प्रताप स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study with YP पे। और आज आप लोगों के लिए फिर से लेके आया हूं Number System का ये वीडियो। Number System का हमारा सातवां वीडियो है। आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक की। इकाई अंक एक हमारे पास ऐसा, इससे क्वेश्चन हमारे पास एग्जाम में बहुत ज़्यादा आते हैं, देखने को मिलते हैं। हर एक एग्जाम में एक क्वेश्चन अगर Number System बताता है तो इसका अगर एक क्वेश्चन आ जाता है तो क्वेश्चन बहुत शानदार होगा। अब हम लोग आज का जो सेशन करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से करेंगे, कंसेप्ट और ट्रिक दोनों के साथ साथ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पे अभी नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए और आप लोग उसका प्रॉफिट ले सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा रहने वाला यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक। इकाई अंक सबसे पहले हम लोग बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। आप लोग सिर्फ पाँच मिनट या सात मिनट टाइम दीजिएगा, उसके बाद हर क्वेश्चन को आप लोग बिना बोर्ड पे हम लिखेंगे, आप लोग आंसर अपने से दे देंगे। तो आज का जो हम जैसे कि हम लोग बात करें सबसे पहले इकाई अंक क्या होता है, जैसे हम कहते हैं एक तीन एक दो तीन चार पाँच छः छः, यानी ये संख्या लिखें। इसमें हम बोले आप लोगों से इकाई अंक क्या है तो आप लोग कहेंगे कि ये क्या है सिक्स, सिक्स क्या है इकाई अंक। इकाई अंक मतलब इस साइड से जो पहला अक्षर हो, ये हमारे पास क्या हो जाएगा यूनिट डिजिट होगा, यानी इसका इकाई अंक होगा। ऐसे जैसे हम बात करें, ध्यान से समझिए, इसमें आगे क्या होगा, जैसे हमारे पास आ गया, हम लोग लिख दिए बयालीस गुणित बयालीस, बयालीस गुणित बयालीस। इसके पहले एक मिनट ध्यान दीजिए, लिख दिए हम क्या बारह गुणित सोलह, बारह गुणित सोलह। अगर इसमें यूनिट डिजिट हमसे पूछे यानी इकाई अंक पूछे तब क्या होगा, ध्यान से समझिए। हम लोग क्या करेंगे, सोलह दूना बत्तीस, सोलह दूना बत्तीस, पूरा लास्ट तक देखिएगा तब चीज़ें ज़्यादा समझ में आएंगी। सोलह दूना बत्तीस, फिर सोलह का नम सोलह, सोलह तीन उन्नीस, कितना हो जाएगा सोलह तीन उन्नीस। देखो सोलह दूना बत्तीस, सोलह का नम सोलह, सोलह तीन उन्नीस। अगर देखें तो इसमें इकाई अंक कितना आ गया दो, कितना आ गया दो। अगर एक चीज़ हम लोग ध्यान से देखें, अगर इकाई अंक जब भी पूछे, अगर देखा जाए तो अगर हम लोग इसके इकाई अंक का इसके इकाई अंक का गुणा कर दें, टू गुणित सिक्स कर दें तो आ जाएगा कितना ट्वेल्व, और ट्वेल्व में इकाई अंक कितना आ जाएगा हमारे पास टू, कितना आ गया टू। क्या ए और ए बराबर आ रहा है? आप लोग कहेंगे हाँ बराबर आ रहा है। तो हम लोग जब भी यूनिट डिजिट पूछे तो हम लोग इकाई अंक की संख्याओं से गुणा करेंगे और उसका आंसर तुरंत आ जाएगा एक सेकंड में। तो चलिए कुछ क्वेश्चन आप लोगों के सामने लेके आ रहे हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए आप लोग बोर्ड पर। पहला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए बोर्ड पर। पहला क्वेश्चन हमारे पास है तेईस बयालीस, तेईस गुणित बयालीस गुणित छियालीस गुणित इकहत्तर गुणित तिहत्तर, कितना तिहत्तर। इसमें हमें क्या बताना है, यूनिट डिजिट बताना है, यानी इकाई अंक बताइए। इसमें क्या बताना है हमें, इकाई अंक। क्या बताना है, इकाई अंक। इसके गुणनफल में जो भी आएगा वो उसमें कितने इकाई अंक उसका क्या होगा वो हमें बताना है। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, इकाई अंक के लिए इसका गुणा करेंगे, दो ये हो जाएगा छः, छः हो गया। अब फिर छः का गुणा इसके इकाई अंक में करेंगे, इकाई अंक इसके, इसका कितना है, फोर्टी सिक्स है, इसका गुणा इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः छः छत्तीस, छत्तीस यानी इसका इकाई अंक कितना है छः। फिर छः का गुणा इसके इकाई अंक में करेंगे कितना है हमारे पास वन, कितना है वन, इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास छः का नम छः, कितना आ गया इकाई अंक छः। फिर इसके बाद छः का गुणा इसके इकाई अंक में करेंगे कितना है तीन, यानी छः गुणित तीन करेंगे हम लोग, छः गुणित तीन कितना आ जाएगा एटीन। और एटीन में इकाई अंक क्या है हमारे पास वन, ओ सॉरी एटीन में इकाई अंक क्या है हमारे पास आठ, आठ हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा आठ हमारा आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा आठ हमारा आंसर हो जाएगा। फिर से देखिए क्या करेंगे, इसके, इसके इकाई अंक का गुणा करेंगे दो तीन दूनी छः। भाई हमसे इकाई अंक पूछ रहा है तो हम इकाई अंक से ही मतलब रखेंगे, बाकी और संख्याओं से नहीं कुछ नहीं मतलब रखेंगे, इकाई अंक से मतलब रखेंगे। तो हो जाएगा तीन दूनी छः, उसके बाद क्या हो जाएगा छः छः छत्तीस, छत्तीस में फिर से देखेंगे इसका इकाई अंक। अभी देखो इसका गुणा इसके साथ करेंगे, अगर जैसे हमारे पास आएगा छत्तीस, अब मैं एक का गुणा करेंगे छत्तीस आ जाएगा, लेकिन छत्तीस में कहीं अगर सात हो जाता आठ हो जाता तो गुणा करने में टाइम लगता। तो हमसे यूनिट Digit पूछ रहा है तो हम लोग इकाई अंक से ही गुणा करा रहे हैं, तो इकाई अंक का गुणा करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा छः का नम छः, फिर हो जाएगा छः जैसे ही तो इसका गुणा कर देंगे छः त्रिक अठारह आ जाएगा हमारे पास, क्या हो जाएगा यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा अट आठ। देखिए अठारह, ये हमारे पास क्या है अठारह है, लेकिन इसका यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा, क्योंकि इकाई अंक कितना होगा हमारे पास आठ होगा ना। इकाई अंक जो ये इस स्थान पे है, इकाई की तरफ से पहला स्थान है, तो क्या हो जाएगा हमारा वही इकाई अंक होता है, तो वही हमारे पास क्या है इकाई अंक हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, ध्यान दीजिए आप लोग बोर्ड पर। ये तीन क्वेश्चन लिखे हैं बोर्ड पे, तो आप लोग तीनों क्वेश्चन का आंसर दीजिए। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, यह है तीन हज़ार सात सौ निन्यानवे गुणित बयालीस सौ तिरासी गुणित बहत्तर सौ इक्यानवे गुणित तिरसठ सैंतालीस गुणित आठ सौ अट्ठासी में हमें बताना है यूनिट डिजिट कितना आएगा, यानी इकाई अंक कितना आएगा, इकाई अंक कितना आएगा, इसके गुणनफल में कितना आएगा। तो करने का तरीका वही हो गया, हम लोग सिर्फ सिर्फ क्या मतलब रखेंगे इकाई अंक से, इसका नौ का गुणा इसमें करेंगे नौ त्रिक सत्ताईस आ जाएगा सत्ताईस, फिर इस सात का गुणा, इसका इकाई अंक सात है, सात का गुणा एक में करेंगे कितना आ जाएगा हमारे पास सात एक नम सात, इसका इकाई अंक कितना आ गया सात, फिर इसका गुणा कितना है हमारे पास सात सत्ता उनचास, कितना है उनचास, उनचास का नौ आ गया, फिर नौ का गुणा इसके इकाई अंक करेंगे नौ आठ बहत्तर, बहत्तर यानी कितना आ गया सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में दो हमारे पास क्या हो जाएगा इकाई अंक, यानी आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास, आंसर कितना आ जाएगा इसका, इसका इकाई अंक कितना आ जाएगा दो आ जाएगा। सिर्फ आप लोग देखना है बस हो गया, देखते रहोगे बस ऐसे करने के देखते रहोगे तो आप लोग बस देखोगे तुरंत आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन को बिना पेन उठाए करोगे बस आप लोग कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, बस हो गया। तो चलिए जैसे हमारे पास ये कह रहा है कि इकतालीस तिरानवे एक सौ चार प्लस ए इसमें प्लस करके किया है, तो प्लस करने का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझिए। अगर हम बात करें इकतालीस, इकतालीस है और प्लस तिरानवे है, तो अगर इसका इकाई अंक पूछे तो क्या हम लोग ये सब जोड़ने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ इकाई इकाई अंक जोड़ेंगे, ये हो जाएगा तीन एक चार, कितना आ जाएगा चार, चार इसका इकाई अंक आ जाएगा। अगर हम लोग वैसे भी जोड़ेंगे तो हो जाएगा चार नौ चार तेरह, कितना आएगा एक सौ चौंतीस। लेकिन इसका इकाई अंक हमसे पूछ रहा है तो इकाई अंक से हमसे मतलब रखना है और किसी से नहीं मतलब रखना है, तो इकाई अंक कितना आ गया चार। तो हम लोग इसको जोड़ने से मतलब नहीं रखते हैं, सीधा सीधा इसके यूनिट डिजिट को जोड़ रहे हैं, इकाई अंक को जोड़ रहे हैं, जो जोड़ने पाएगा वही इकाई हमारे पास क्या हो जाएगा, इकाई अंक हो जाएगा। तो हम लोग देखेंगे इसको जोड़ेंगे, ये हो जाएगा तीन एक चार एक प्लस, ये दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ देखिए क्या लिखेंगे हम लोग, एक प्लस इसका इकाई अंक तीन प्लस इसका इकाई अंक चार प्लस इसका इकाई अंक चार, जोड़ देंगे तो हो जाएगा चार चार आठ आठ तीन ग्यारह ग्यारह एक एक बारह, बारह आ गया। तो बारह तो हमारा आंसर होगा नहीं, क्योंकि इकाई अंक पूछ रहा है, तो इसमें कितना बचा यूनिट डिजिट हमारे पास क्या हो जाएगा दो, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा। सिर्फ सेकेंड में आप लोग देखेंगे, तुरंत आंसर क्लिक करेंगे, सेकेंड में आएगा आंसर। फिर देखिए अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है बहुत टॉप क्लास का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। टॉप क्लास का क्यों कहेंगे, इसमें मिस्टेक क्या करते हैं ध्यान से समझिए। अब देखिए हमारे पास ये है, जैसे कह रहा है पाँच सौ बाईस गुणित दो तीन सौ पचपन, इसमें पकड़ें करेंगे गुणा तो हो जाएगा दो पंचे दस, दस आ गया यानी जीरो। जैसे यूनिट डिजिट हमें जीरो मिल गया, यानी इकाई अंक जीरो मिल गया, तब हम क्या करेंगे, जीरो का गुणा इसके इकाई अंक करेंगे जीरो, फिर जीरो का गुणा इसके इकाई अंक करेंगे जीरो। यानी अगर कहीं भी हमारे पास आ गया जीरो, गुणा करने में इकाई अंक में कहीं भी आ गया उसका जीरो, तो पूरा का पूरा उसका इकाई अंक क्या होने वाला है हमारे पास जीरो होने वाला है। या तो फिर हम लोग ये देखेंगे, अगर कहीं भी इकाई अंक पे दो है और इकाई अंक पे पाँच है और गुणनफल है, इकाई अंक पे दो है, दो है यहाँ और इकाई अंक पे पाँच है, इसका गुणा करेंगे तो दो पंचे दस आ गया, क्या आ गया जीरो आ गया, क्या आ गया जीरो आ गया। और जीरो आते ही क्या हो जाएगा, पूरे यूनिट डिजिट में इकाई अंक इसके इसमें गुणा कर देंगे, इसमें गुणा करेंगे तब भी जीरो आएगा, इसमें करेंगे तब भी जीरो आ जाएगा। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो चलिए अब देखते हैं हम लोग पावर बड़ी बड़ी घातों वाले को क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं। उसके पहले तीन चार क्वेश्चन और जानदार और शानदार क्वेश्चन है, हम लोग घातों वाले क्वेश्चन देखेंगे। इस वीडियो में हो सकता है ना बन पाए, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाए, अगले वाले वीडियो में घातों वाला क्वेश्चन सिर्फ एक सेकंड में आंसर आएगा, आप लोग देखोगे, क्लिक करोगे। पहले हम लोग इसी टाइप से शानदार कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन करते हैं, तो ध्यान दीजिए आप लोग बोर्ड पर।
अगले दो क्वेश्चन है जो हमारे पास बहुत शानदार क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन को बनाने की कोशिश कीजिए। करा सभी विषम संख्याओं के गुणनफल का इकाई स्थान बताइए। उसका दूसरा जो क्वेश्चन है, एक से नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक के सभी विषम संख्याओं, यहाँ देखो सम संख्या है, यहाँ क्या है विषम संख्या है। ये हमारे पास क्या है, इवन नंबर है। इवन मतलब होता है हमारे पास क्या हो जाएगा, इवन नंबर यानी क्या हो जाएगा सम संख्या। ये हमारे पास कितना है, ऑड नंबर यानी विषम संख्या। इनका क्या करा है, जब इनको मल्टीप्लाई यानी गुणन, इनका गुणनफल किया, इनका गुणन गुणा किया जाए तो जो गुणनफल आएगा उसमें हमें बताना है यूनिट डिजिट कितना होगा यानी इकाई अंक कितना होगा। तो सबसे पहले हम लोग पहला क्वेश्चन करेंगे, ध्यान से समझिए इसका। तो आप लोग देखते ही आंसर बताएंगे कैसे। देखो यहाँ हो जाएगा, अगर हम लोग लिखेंगे सभी सम विषम संख्याओं के, ओ सम संख्या क्या होंगे, तो पहली बार दो, उसके बाद चार गुणित आठ और गुणित क्या हो जाएगा दो चार छः गुणित आठ और गुणित दस। दस का मतलब इकाई अंक क्या होगा, जीरो। देखिए यहाँ से अगर जीरो से गुणा करेंगे जीरो हो जाएगा, या फिर हम इस, इसका गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा चार दूनी आठ, आठ का गुणा फिर करेंगे अड़तालीस, अड़तालीस में यानी इसका इकाई अंक क्या हो जाएगा, फिर से हमारे पास हो जाएगा आठ, आठ का गुणा हम लोग करेंगे आठ अठाई चौंसठ, चौंसठ में आ जाएगा चार और चार जिक्को जीरो कितना हो गया, चार जिक्को जीरो यानी इकाई अंक आ गया जीरो। आगे हमारे पास क्या हो जाएगा बारह डॉट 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 करके इसके जीरो गुणा करेंगे, यहाँ से फिर जीरो आ जाएगा, फिर यहाँ से इसमें गुणा करेंगे फिर जीरो आ जाएगा, फिर यहाँ से हम लोग इसमें गुणा करेंगे क्या आ जाएगा, फिर से जीरो आ जाएगा। यानी हमारे पास क्या होगा, इसका इकाई अंक क्या आता रहेगा, जीरो आता रहेगा, और हमारा इसका इकाई अंक क्या हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। ये पहले वाले क्वेश्चन का आंसर है। और सेकंड वाला क्वेश्चन हमारे पास क्या कह रहा है, एक से लेकर निन्या नौ हज़ार नौ से निन्यानवे तक के सभी विषम संख्याओं का हमें क्या बताना है, गुणनफल में इकाई अंक बताना है। अब देखिए एक से लेकर पूछ रहा है विषम संख्या, विषम संख्या में क्या करेंगे, ध्यान से समझिए। हमारे पास क्या होता है, एक गुणित एक गुणित तीन गुणित पाँच गुणित सात गुणित नौ, ये हमारे पास क्या होती है, विषम संख्या। सॉरी यहाँ पे विषम संख्या नहीं है, यहाँ पे क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया है, प्राइम नंबर दिया है, यानी अभाज्य संख्या। क्या दिया है, अभाज्य संख्याएं दिया है, अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं क्या दिया है, अभाज्य संख्याएं यानी प्राइम नंबर। प्राइम नंबर की बात किया है, प्राइम नंबर की बात करेगा तब क्या होगा, ध्यान से समझिए। प्राइम नंबर में हम लोग चलेंगे, सबसे छोटी प्राइम संख्या क्या होती है, दो। दो के बाद क्या आ जाएगा, पाँच, पाँच के बाद आ जाएगा हमारे पास कितना हो जाएगा, सात, सात के बाद क्या आ जाएगा, ग्यारह। ऐसे करते करते हमारे पास आ जाएगा जो भी इसकी क्या होगी, लास्ट प्राइम नंबर संख्या होगी वो आ जाएगा। लेकिन हम लोगों से इसके गुणनफल में यूनिट डिजिट पूछा है, इकाई अंक पूछा है, तो क्या करेंगे हम लोग दो का गुणा जैसे कर दिए पाँच से कितना हो जाएगा दस। जैसे एक इकाई अंक क्या आ गया, जीरो आ गया, तो हो जाएगा हमारे पास सात का गुणा जीरो में करेंगे तो ये आ जाएगा जीरो।
फिर यहाँ से इसका इकाई अंक हो जाएगा एक, जीरो में करेंगे। फिर यहाँ से हम लोग इसमें करेंगे तेरह, फिर आ जाएगा जीरो, तेरह के बाद होता है सत्रह, सत्रह में फिर करेंगे जीरो, यानी क्या आएगा, इकाई अंक हमारा शून्य आता रहेगा। और शून्य हमेशा मतलब कि एज की क्या होगी, शून्य की साइकिलिसिटी चलेगी और हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका इकाई अंक शून्य, यानी क्या आएगा पूरा लास्ट में जो गुणा करेंगे इकाई अंक कितना आ जाएगा उसका जीरो आने वाला है। अगर एक से एक नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक के सभी प्राइम नंबर यानी अभाज्य संख्याओं का गुणन गुणाफल किया जाए तो उसमें इकाई अंक क्या होगा, जीरो होगा। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो ध्यान दीजिए आप लोग बोर्ड पर। देखिए हमारे पास क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से समझिए। कह रहा है एक से लेकर सौ तक सभी विषम संख्याओं के गुणा गुणा करने पर उनका गुणनफल में इकाई अंक बताइए, यानी हमें पूछ रहा है यूनिट डिजिट उनके गुणनफल में कितना होगा। अगर एक से लेकर हम सभी सौ सम, सभी एक से लेकर सौ तक सभी विषम संख्याओं का अगर गुणा कर रहे हैं तब सबसे छोटी विषम संख्या एक, उसके बाद तीन गुणित पाँच गुणित सात गुणित नौ गुणित क्या होगा हमारे पास ग्यारह गुणित तेरह dot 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 करते करते हमारे पास कितना होगा, लास्ट वाला जो होगा निन्यानवे होगा। निन्यानवे क्या हो जाएगी, लास्ट वाली हमारी क्या होगी, विषम संख्या होगी। अब देखिए इसके जस्ट पहले वाले क्वेश्चन में वहाँ पे अभाज्य संख्या हमने दिया था, प्राइम नंबर दिया था, वो प्राइम नंबर से चल रहा था सीरीज। ये हमारे पास क्या चलेगा, ध्यान से समझिए, ये हमारे पास है ऑड नंबर यानी विषम संख्याओं का है। तब क्या करेंगे, जैसे एक का गुणा हम इसमें करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास तीन, यानी इसका यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा तीन। बिल्कुल बेसिक तरीका रहेगा, वही रहेगा। फिर तीन का गुणा जैसे हम लोग करेंगे पंद्रह, पंद्रह यानी क्या आ जाएगा तीन पचे पंद्रह। फिर इसका अगर इकाई अंक कितना आ गया पाँच, तो पाँच सते पैंतीस, पैंतीस यानी पाँच। फिर पाँच से हम लोग गुणा करेंगे पाँच नौ पैंतालीस यानी कितना आ जाएगा फिर से इसका पाँच, पाँच यानी ग्यारह पचा पचपन, पचपन में फिर आ जाएगा पाँच, फिर पाँच यानी तेरह पचा पैंसठ यानी फिर आ जाएगा पाँच, फिर यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह पचा पचहत्तर, फिर सत्रह पचा पचासी, ऐसे करते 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 चला जाएगा। इसका जो इकाई अंक आने वाला है वो हमेशा क्या आएगा, पाँच ही आएगा। क्या आएगा, पाँच आएगा। देख रहे हैं हम लोग गुणा करने पर जो आ रहा है हमेशा क्या आ रहा है, पाँच आ रहा है। लास्ट तक इसका जो होगा, अब देखिए यहाँ इसके पहले हमारे पास क्या हो जाएगा सत्तानवे, सत्तानवे में जो भी आएगा हम लोग उसका पाँच का गुणा करेंगे इकाई तो हो जाएगा पाँच सत्ते पैंतीस। और फिर जब इसका हम लोग गुणा करेंगे <clears throat> इसका पाँच नौ पैंतालीस, फिर से क्या आ जाएगा, इसका इकाई अंक कितना आने वाला है लास्ट में पाँच ही आने वाला है। हमारे पास इकाई अंक इसका कितना मिलने वाला है, पाँच ही मिलने वाला है। तो चलिए चलते हैं अब सेकंड टाइप क्वेश्चन पे जो शानदार और शानदार तरीके के हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से समझिए और ध्यान से देखिए बोर्ड पर। ऐसे क्वेश्चनों का आंसर हम लोग विद इन सेकंड में निकालेंगे, सिर्फ एक सेकंड में ऐसे क्वेश्चनों का आंसर आएगा। वो कैसे आएगा ध्यान दीजिए बोर्ड पर। कह रहा है हमारे पास है तिरालीस हज़ार एक सौ तेईस के पावर क्या दिया है, ये दिया है चार सात पाँच छः दो दो में यूनिट डिजिट बताना है इसकी इकाई अंक कितनी होगी। अब देखिए हमारे पास अगर ऐसा है तिरालीस, ध्यान से समझिए, तिरालीस एक दो तीन की पावर कितना है चार सात पाँच छः दो दो।
इतना है। अगर इकाई अंक की बात कर रहा है तो इकाई अंक की जैसे बात करेगा तो हम लोग इसका पकड़ेंगे इकाई अंक, इसकी पावर जो रहेगी वही कर देंगे, उसकी पावर जो रहेगी वही कर देंगे। लेकिन क्या होगा, ध्यान से समझिए, ये तो बहुत बड़ी कैलकुलेशन आ जाएगी, बहुत बड़ी कैलकुलेशन आ जाएगी, तो हम लोगों को दिक्कत हो जाएगी इसे कैलकुलेट करने में। तो हम लोग क्या करेंगे, इस पहले इसमें क्या करेंगे, ध्यान से समझिए, पहले इसमें हम लोग क्या करेंगे, इस पूरे में हम लोग क्या करेंगे, चार से भाग देंगे। चार से भाग देने का सबसे आसान तरीका, चार से भाग क्यों देंगे हम अगले वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। इसमें थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाएगा, टाइम ज़्यादा लग जाएगा, तो आप लोगों को वीडियो लंबी लगेगी, इसलिए चार से क्यों भाग देंगे। अब हर हर नंबर की साइक्लिसिटी क्या होती है अगले क्वेश्चन में बताने वाले हैं आप लोगों को, अगले वीडियो में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को बस इसीलिए देखिए, इसमें क्या होगा, चार से भाग दे देंगे। अब देखिए चार से भाग देने का मतलब हमारे पास क्या होगा, अब देखिए हमारे पास ये है चार सात पाँच छः दो दो। अब इसको हम लोग चार से भाग देने जाएंगे तो उसमें भी टाइम लगेगा, और वैसे तो हम लोगों की बैंड बच जाएगी एग्जाम में, तो इतना टाइम तो हमारे पास होता नहीं है। और इन क्वेश्चनों के लिए तो और नहीं इतना टाइम हम लोग ख़राब करना है। तो हम लोग क्या जानते हैं, जो संख्या, जिस संख्या का लास्ट का दो नंबर चार से पूरी तरह विभाजित हो जाता है, जिस संख्या का लास्ट का दो नंबर यहाँ पे पूरी तरह विभाजित हो जाता है, वो संख्या चार से पूरी तरह विभाजित हो जाएगी। तो हम लोग लास्ट टू जीरो देखेंगे इसका, यानी दो अंक देखेंगे तो हो जाएगा चार पंचे बीस, यानी कि यहाँ पे कितना बच रहा है बीस, यानी कितना बच रहा है इसका रिमाइंडर, इसको भाग देने पर दो, वही क्या होगी इस संख्या की पावर हो जाएगी, यानी तीन की पावर क्या हो जाएगी हमारे पास दो, इकाई अंक की पावर तीन की पावर दो, तीन की पावर दो मतलब नौ, यानी इसका यूनिट डिजिट कितना आ गया हमारे पास, यूनिट डिजिट कितना आ गया इसका हमारे पास कितना आ गया, इसका यूनिट डिजिट आ गया नौ। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ये चार से क्यों भाग देंगे अभी हम अगले वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं, तो बस आप लोग इस वीडियो के देखिए समझिए। ये तीन के पावर हमारे पास क्या हो जाएगा दो, तीन पावर दो। फिर क्या करेंगे, फिर से देखिए ध्यान से समझिए क्या करेंगे इसमें हम लोग जो पावर होगी उसको चार से भाग देंगे, और चार से भाग देंगे उसके बाद जो होगा उसमें रिमाइंडर जो बचेगा, जो रिमाइंडर बचेगा वही इसकी यूनिट डिजिट की बात कर रहा है, यानी इकाई अंक की बात रहा है, तो इससे हमसे मतलब है ही नहीं है, तो यही क्या हो जाएगी इसकी पावर हो जाएगी, उसी पावर का हम लोग क्या करेंगे यूनिट डिजिट निकालेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा इकाई अंक आ जाएगा। जैसे अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, ध्यान दीजिए बोर्ड पर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक दो तीन चार दो की पावर कितना है सोलह हज़ार छः सौ पच्चीस। इसमें भी क्या करेंगे हम लोग चार से भाग देंगे तो चार छंग चौबीस, यानी कितना हो जाएगा हमारे पास एक, एक बचेगा रिमाइंडर, छः बार से पूरा कट जाएगा चौबीस हो जाएगा, एक बचेगा रिमाइंडर तो टू का पावर वन यानी क्या हो जाएगा टू, हमारे पास क्या हो जाएगा इकाई अंक कितना आ जाएगा टू आ जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। ऐसे क्वेश्चनों को हम लोग इसी तरीके से करेंगे और कल और बेहतरीन और जानदार क्वेश्चनों के साथ आप लोगों के बीच में ये वीडियो, वीडियो लेके आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये सेशन अच्छा लग रहा है, हमारी वीडियो अच्छी लग रही है, तो आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। और आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर चीज़ें ज़्यादा कहाँ नहीं समझ में आ रही हैं, कहाँ नहीं समझ में आ रही हैं, इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए सर, इस टॉपिक पे बताइए, हम हर एक टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। कुछ दिन तक टिकी वीडियो होगा।
इसके पहले के जो हमारे पास अगर आप लोग अलजेब्रा की देखेंगे तो हमारे पास अलजेब्रा का पूरा पूरा नब्बे क्वेश्चन की सीरीज है। तो प्लेलिस्ट में आप लोग जाके वहाँ से उसको भी देख सकते हैं। पूरा का पूरा नब्बे क्वेश्चन की सीरीज है। आप लोग प्रीम मेंस ऐसे क्वेश्चन जहाँ पे आएंगे S S C, N T P C और ग्रुप डी के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज वहाँ पे क्वेश्चन डाले हैं। तो आप लोग अगर मेरा वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, वहाँ से आप लोगों को एग्जाम में बहुत हेल्पफुल यानी मदद मिलेगी। पंद्रह से बीस मिनट के हर वीडियो रहते हैं मेरे, पंद्रह से बीस मिनट को आप लोग वीडियो में क्वेश्चन देखने के मिलेगा, उसके बाद उसके बेसिक और कंसेप्ट और उसके बाद ट्रिक, तीन चीज़ आप लोग को बीस मिनट में कहीं नहीं मिलेगी। आप लोग देख लीजिएगा, मेरे हर वीडियो को देखिए, आप लोग वहाँ पे हर चीज़ आप लोगों को हेल्पफुल मिलेगी। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग अगर प्यार और विश्वास बनाए रखिए, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। मुझे आप लोगों की प्यार और मोहब्बत की सख्त ज़रूरत है। तो चलिए, thank you so much for watching, bye, take care.